Hello friends, welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक है फॉर्मूलाज या aggregates related to national income. Topic national income की सीरीज़ में ये हमारा पार्ट टू है वीडियो का। अगर आपने अभी तक मेरा पार्ट वन नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पार्ट वन की लिंक दी हुई है, आप सबसे पहले वो वीडियो देखो ताकि आपको National Income के बेसिक कंसेप्ट्स की नॉलेज हो जाए। उसके बाद ही आप ये वीडियो को कंटिन्यू करिएगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पे क्लिक करिए ताकि आप हमेशा हमारी इकोनॉमिक्स से रिलेटेड वीडियोस के साथ अपडेटेड रहें। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Gross domestic product at market price, इसको हम शॉर्ट में जी डी पी एम पी भी बोलते हैं। ये फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की मार्केट वैल्यू है जो हम किसी भी कंट्री के डोमेस्टिक टेरिटरी में प्रोड्यूस करते हैं during an year of accounting year. जो अकाउंटिंग ईयर होता है उसमें मतलब फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च में जो प्रोड्यूस करते हैं इंक्लूसिव ऑफ डेप्रीसिएशन, इसमें डेप्रीसिएशन इंक्लूड होता है। नेक्स्ट है net, net domestic product at market price, इसको हम शॉर्ट में एन डी पी एम पी बोलते हैं। ये फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की मार्केट वैल्यू है, वो भी उन गुड्स एंड सर्विसेज की जो हम किसी भी domestic territory of a country में प्रोड्यूस करते हैं एक साल के अंदर अकाउंटिंग ईयर में। एक्सक्लूसिव ऑफ डेप्रीसिएशन, इसमें डेप्रीसिएशन एक्सक्लूड होता है, इंक्लूड नहीं होता। इसका हम फॉर्मूला है G D P M P is equal to N D P M P plus depreciation और N D P M P is equal to G D P M P minus depreciation. G में डेप्रीसिएशन होता है जब कैलकुलेट करना है, एन में नहीं होता, इसलिए हम डेप्रीसिएशन माइनस करते हैं। Gross national product at market price, इसको हम शॉर्ट में जी एन पी एम पी बोलते हैं। जब gross domestic product at market price में हम net factor income from abroad को ऐड कर देते हैं, हमें जी एन पी एम पी मिलता है। अगर आपको net factor income from abroad कैसे फाइंड करनी है ये जानना है तो पार्ट वन वीडियो का जरूर देखिएगा। G N P M P is equal to G D P M P plus net factor income from abroad. National में net factor income from abroad होती है, डोमेस्टिक में नहीं होती। नेक्स्ट है net national product at market price, इसको हम शॉर्ट में एन एन पी एम पी भी बोलते हैं। अगर net domestic product at market price में हम net factor income from abroad को ऐड कर दें तो हमें एन एन पी एम पी मिल जाता है। एन एन पी मतलब इसमें, अ, इसका फॉर्मूला बनेगा N N P M P is equal to N D P M P plus net factor income from abroad. पहले हम N D P M P calculate करेंगे, उसमें net factor income from abroad add करेंगे। Gross domestic product at factor cost, इसको जी डी पी एफ सी बोलते हैं। ये सम टोटल है सारी फैक्टर कॉस्ट का जो अकर होती हैं, जो लागू होती हैं जब हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करते हैं किसी domestic territory of a country में during the period of an accounting year. क्योंकि ये ग्रॉस है, जी है, इसलिए इसमें डेप्रिसिएशन इंक्लूसिव होता है, ऐड किया जाता है। इसका फॉर्मूला बनता है G D P F C is equal to compensation of employees, rent, profit plus interest plus depreciation. सारे फैक्टर कॉस्ट को, सारी फैक्टर इनकम्स को ऐड करने के बाद इसमें डेप्रिसिएशन इंक्लूड कर दें तो जी डी पी एफ सी निकलता है।
नेक्स्ट है हमारा net domestic product at factor cost, जिसको हम एनडीपीएफसी बोलते हैं। ये सम टोटल होता है सारी फैक्टर कॉस्ट का, सारी फैक्टर इनकम का, जो production of final goods and services में होती हैं, हमें पे करनी पड़ती हैं within the domestic territory of a country किसी भी अकाउंटिंग ईयर में। और क्योंकि ये एन है तो इसमें डेप्रिसिएशन नहीं होता। इसका फॉर्मूला है N D P F C equal to सारी फैक्टर इनकम्स को ऐड कर दो। जीडीपीएफसी अगर फाइंड करना है और एनडीपीएफसी दिखा दे रखा है तो इसमें डेप्रिसिएशन ऐड कर दो, हमें ग्रॉस फाइंड करना है। अगर एनडीपीएफसी फाइंड करना है, जीडीपीएफसी गिवन है तो इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस कर दो तो हमें एनडीपीएफसी मिल जाएगा। NDP gross national product at factor cost, इसको हम जीएनपीएफसी भी बोलते हैं। अगर हम gross domestic product at factor cost में net factor income from abroad को ऐड कर दें तो हमें जीएनपीएफसी मिल जाएगा। Net factor income from abroad calculate करनी है, क्या मैं बता चुकी हूँ कि आप मेरी पार्ट वन वीडियो में देख सकते हो। GNPFC is equal to GDPFC plus net factor income from abroad. Net national income at factor cost, इसको एनएनपीएफसी बोलते हैं। ये अगर हम net domestic product at factor cost को फाइंड करने के बाद उसमें net factor income from abroad add कर दें तो हमें एनएनपीएफसी मिल जाएगा। इसलिए इसका फॉर्मूला बन जाता है NNPFC is equal to NDPFC plus net factor income from abroad. Net में इसमें एनडीपी और एनएनपी में बस फर्क इतना है कि डी में फैक्टर इनकम नहीं ऐड होती और एन में होती है, इसलिए हम plus net factor income from abroad करते हैं। लास्ट में एक हिंट दे रही हूँ जिससे आप हमेशा याद रखोगे कि हम फॉर्मूला को खुद कैसे ड्राइव कर सकते हैं। जी और एन में ग्रॉस और नेट में डेप्रिसिएशन का फर्क होता है। ग्रॉस में ग्रॉस अगर दिया है, नेट फाइंड करना है तो डेप्रिसिएशन माइनस कर दो। डोमेस्टिक और नेशनल में net factor income from abroad का फर्क होता है। डोमेस्टिक दिया है, नेशनल फाइंड करना है तो plus net factor income from abroad कर दो। प्रोडक्ट और प्रोडक्ट में कोई डिफरेंस नहीं, कोई एडजस्टमेंट नहीं करनी। मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट में नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस का फर्क होता है, इसलिए उसमें हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस अगर हमें फैक्टर कॉस्ट फाइंड करनी है, क्योंकि नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस में इनडायरेक्ट और टैक्सेस एंड सब्सिडीज का रोल होता है। ये मार्केट प्राइस में तो इंक्लूड होते हैं लेकिन फैक्टर कॉस्ट में नहीं होते। अगर हम इन सारी टर्मिनोलॉजीज को याद रखेंगे तो हम फॉर्मूलाज खुद ड्राइव कर सकते हैं। अगर इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। Thanks for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Thank you.